Welcome to V classes guys. दोस्तों आज हम लोग देखने वाले हैं Jharkhand Gk का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके झारखंड उत्पाद सिपाही संबंधित होगा, ठीक है। अगर आप जैसे ही किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो तो भी ये क्वेश्चंस जो है इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाला है, ठीक है। तो बात करते हैं दोस्तों, ये Class 8 है, ठीक है, Class 8 है दोस्तों। इससे पहले अगर आपने क्लास को नहीं देखा हुआ है तो हमारे वीडियोज़ के प्लेलिस्ट में जरूर विजिट करना, ठीक है। प्लेलिस्ट पे आप जरूर विजिट करना दोस्तों, वहाँ पे जो है झारखंड स्पेशल के नाम से, ठीक है, झारखंड स्पेशल के नाम से प्लेलिस्ट जो है वो मिल जाएगी आपको, ठीक है। तो वहाँ हमने cgl हो गया, एक्साइज हो गया, जैसे Jssc के लिए हम लोग हमने बहुत सारे क्लासेस को कवर किया दोस्तों। तो आप वहाँ पे जाके अपनी तैयारी जो है वो बेहतरीन कर सकते हो, ठीक है। तो बात करते हैं दोस्तों कि जो भी मेरे चैनल पे अभी नए हो वो सब्सक्राइब जरूर करेंगे, ठीक है। जो भी लेटेस्ट वीडियोस होगा दोस्तों वो सबसे पहले आप तक पहुँचेंगे, ठीक है। अब देखिए बात करते हैं दोस्तों कि आपके जो है एक्साइज के लिए जो है एक्साइज एग्जाम के लिए दोस्तों जो है वो, आपके एग्जामिनेशंस में दोस्तों कितने क्वेश्चन पूछने वाले हैं, तो 50 क्वेश्चन पूछने वाले हैं, ये आपको पता होगा, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छे नंबर हैं। बात करते हैं कि जनरल नॉलेज के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो 40 क्वेश्चन होते हैं, और जनरल साइंस की बात करें, जीएस के क्वेश्चन की बात करें तो, अ, 20 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और मैथमेटिक्स की बात करें दोस्तों तो वो आपके वो, अ, 10 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऑल ओवर दोस्तों ये सारे के सारे जो पेपर हैं दोस्तों वो, अ, जो सब्जेक्ट हैं वो पेपर थ्री के थ्री में आते हैं, ठीक है। पेपर 3 में सारे के सारे पूछे जाते हैं 120 क्वेश्चन जो आपके हर एक नंबर, हर एक क्वेश्चन दोस्तों तीन-तीन नंबर के होते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं पेपर थर्ड की हो गई। पेपर 2 की जो दोस्तों जिनकी खोरठा लैंग्वेजेस है, ठीक है, खोरठा जिनकी लैंग्वेज है दोस्तों पेपर 2 की, ठीक है, वो आप मेरे साथ जुड़ सकते हो, ठीक है। पेपर 1 की तैयारी तो आप 10th class से ही कर रहे हो, ठीक है, I know. तो बात करते हैं दोस्तों कि जो लेवल है आपके क्वेश्चंस का जो लेवल है दोस्तों यही रहने वाला है, ठीक है। तो लेवल की, लेवल का मतलब ये है दोस्तों कि आपके एग्जामिनेशंस में पूछने वाले, आ, पूछे जाने वाले क्वेश्चंस हैं, ठीक है। आप या एक्साइज की तैयारी करते हो, ठीक है, cgl की तैयारी करते हो या JTET की तैयारी करते हो, Jharkhand Gk का जो क्वेश्चन है दोस्तों वहीं आते हैं। ऑल ओवर Jssc की बात करें, Jssc में जो है दोस्तों क्वेश्चन सेटर जो होते हैं, Jssc के क्वेश्चन सेटर जो होते हैं दोस्तों सेम पैटर्न से यही लेते हैं, ठीक है। बात यह है दोस्तों कि अगर ग्रेजुएशन के लेवल पे दे रहे हो, अगर cgl की तैयारी दे रहे हो तो वो ग्रेजुएशन लेवल पे है, ठीक है, ग्रेजुएशन लेवल पे है। तो जाहिर सी बात है दोस्तों, देखिए क्वेश्चन पूछने का 3 तरीके होते हैं आपके एग्जामिनेशन में, क्वेश्चन पूछने के 3 तरीके होते हैं। एक होता है दोस्तों आपको बता दूं कि इजी होते हैं, ठीक है, इजी होते हैं, एक मॉडरेट होता है, एक हाई होता है, ठीक है। तो cgl में जो पूछे जाते हैं दोस्तों वो हाई पूछे जाते हैं, और कुछ कुछ नंबर जो होते हैं कुछ क्वेश्चन वो मॉडरेट हो जाते हैं, ठीक है। अगर आप एक्साइज की बात करते हो, अगर आप एक्साइज की बात करते हो दोस्तों तो आपके एग्जामिनेशंस में ईजी और मॉडरेट के बीच में पूछे जाते हैं, ठीक है, हाई लेवल का भी नहीं रहता, ठीक है। तो अब आप समझ गए होंगे दोस्तों कि जो 10th level और 12th level और ग्रेजुएशन लेवल के जो एग्जामिनेशंस होते हैं वो आपके एग्जामिनेशंस में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ से जो है दोस्तों cgl वाले भी देख सकते हो, cgl वाले भी देख सकते हो, यहाँ क्वेश्चंस आपके लिए भी बनेंगे, ठीक है। तो चलिए लेट ना करते हुए दोस्तों क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। और पहला जो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तो ह्वेनसांग ने पहाड़ी क्षेत्र के लिए कौन से शब्द का यूज़ किया था, ठीक है।
ये पहला क्वेश्चन है आपके सामने। और बताना चाहता हूँ कि ये जो क्वेश्चन है वो बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, मतलब प्रीवियस क्वेश्चन है ये, तो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आपके लिए रह जाते हैं, ठीक है। और जैसा कि आपको पता है दोस्तों कि ये सेशन जो है हम लोग व्याख्या के साथ देखते हैं, तो एक क्वेश्चन से और भी अधिक क्वेश्चन कवर करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो सेशंस को शुरू से अंत तक जरूर देखना, ठीक है। तो बात करते हैं वेनसांग ने पहाड़ी क्षेत्र के लिए जो शब्द का यूज़ किया था वो दामिने को शब्द का यूज़ किया था, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है दोस्तों आपके आने वाले नेक्स्ट एग्जामिनेशंस के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ठीक है। तो बात करते हैं दोस्तों कि और कुछ जान लेते हैं इसके बारे में। देखिए वेनसांग के बारे में बात करें तो दोस्तों ये चीन का एक दार्शनिक हुआ करता था, ठीक है। चीन का एक दार्शनिक है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए वेनसांग, ठीक है। और तो इसी के द्वारा जो है दोस्तों इसी ने झारखंड के वहाँ के झारखंड के आदिवासियों के बारे में दोस्तों काफ़ी कुछ अपने पुस्तकों में जिक्र किया हुआ है। तो इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं। बात करते हैं फोर्टी टू क्वेश्चन की, ठीक है। तो रांची का पुराना नाम क्या था दोस्तों, ठीक है। तो आपको जान के हैरानी होगी दोस्तों कि रांची का जो पुराना नाम था वो किशनपुर था, ठीक है, किशनपुर था। इसके बारे में कुछ और जान लेते हैं। देखिए रांची का पुराना नाम जो है दोस्तों किशनपुर था, एक पता है। पहले इसका नाम दोस्तों विल्किंसन प्रशासक के नाम के साथ जोड़कर विल्किंसन गंज रखा हुआ था, ठीक है। एक प्रशासक था दोस्तों जिनका जिसका नाम जो है विल्किंसन था, ठीक है, जिसका जो नाम था वो विल्किंसन था, ठीक है। तो इसी के नाम पे जो है दोस्तों विल्किंसन गंज रखा गया, ठीक है, रांची को विल्किंसन गंज रखा गया। लेकिन क्या हुआ कि बाद में दोस्तों टूटते जोड़ते टूटते जोड़ते जो है दोस्तों इसका जो नाम पड़ा वो किशनपुर, अंत में दोस्तों in the end of Kishanpur नाम रखा गया, ठीक है। इसके बाद जो है दोस्तों रांची का रखा, रांची जो है ना दोस्तों नाम रखी गई थी, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो इतनी से बात आपको ध्यान में रखनी दोस्तों कि रांची का पुराना नाम जो है वो किशनपुर हुआ करता था, ठीक है। तो देखिए बात करते हैं फोर्टी थ्री क्वेश्चन की। तो झारखंड की प्राचीनतम जनजाति कौन सी है दोस्तों, आपको ये बताना है, ठीक है। तो फोर्टी थ्री का आप ये सेकंड ऑप्शन हो असुर, असुर रहने वाला है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि झारखंड की जो सारी जनजातियां दोस्तों वो प्राचीन है, एंशिएंट काल से है, आपको पता होना चाहिए झारखंड की जितनी भी जनजातियां हैं, ठीक है। और देखिए बताना चाहता हूं दोस्तों कि प्राचीनतम जनजाति में असुर जनजाति का जो नाम है दोस्तों वो सबसे पहला आता है और ये अभी भी लोहे के काम में लगे हैं, आपको इतनी सी बात ध्यान रखनी है, ठीक है। देखिए बात करते हैं फोर्टी फोर क्वेश्चन की। तो कौन सी जनजाति कैमूर की पहाड़ियों से होकर छोटा नागपुर में प्रवेश किया था, ठीक है। तो ये जो राइट आंसर है दोस्तों वो बिरहोर रहने वाला है, ठीक है। तो बात करते हैं दोस्तों कि बिरहोर जो है वो आदिम जनजाति है जो कैमूर की पहाड़ियों से होकर छोटा नागपुर में प्रवेश किया था, ठीक है। अभी भी दोस्तों ये जो है अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे हैं, ठीक है। ये अभी भी जो है दोस्तों ये अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे हैं और सरकार इन्हें बचाने के लिए दोस्तों प्रयासरत है। बस इतनी सी बात ध्यान रखनी है दोस्तों कि बिरहोर जनजाति है जो कैमूर कैमूर की पहाड़ियों से होकर छोटा नागपुर प्रवेश किया हुआ था, ठीक है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन की। तो झारखंड राज्य के जलवायु किस प्रकार की है, ठीक है। तो 45 का ये फर्स्ट में तो उष्णकटिबंधीय मानसून वन, ठीक है। तो ये दोस्तों एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस रहने वाले हैं, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस रहने वाला है दोस्तों, because of ये बहुत सारे एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं, ठीक है। तो झारखंड की राज्य जो है, झारखंड राज्य की जलवायु जो है दोस्तों उष्णकटिबंधीय मानसूनी है, ठीक है। देखिए झारखंड राज्य की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसूनी प्रकार की तो है ही। झारखंड एक पठारी क्षेत्र है, आपको पता होना चाहिए झारखंड जो है दोस्तों एक पठारी क्षेत्र है। इसकी अवस्थिति ऐसी है दोस्तों कि इसके दोनों ब्रांचेस इसके दोनों ब्रांचेज से जो है दोस्तों वर्षा होती है। कौन कौन से ब्रांचेज है दोस्तों? अरेबियन सागर तथा बंगाल की खाड़ी। झारखंड की जो ब्रांचेज हैं दोस्तों जलवायु के लिए, उष्णकटिबंधीय मानसूनी के लिए, वो दो ब्रांचेज आती हैं। और एक, एक होता है दोस्तों अरेबियन सी, ठीक है, एक होता है कौन सी? अरेबियन सी, और एक होता है दोस्तों बंगाल की खाड़ी, ठीक है। ये दो ब्रांचेज हैं इसकी। देखिए कर्क रेखा इसके बीचों बीच गुजरती है, फिर भी मौसम सालों भर खुशगवार रहता है, ठीक है। देखिए इसका कहने का मतलब ये है दोस्तों कि कर्क रेखा इसके बीचों बीच गुजरती है, फिर भी मौसम सालों भर खुशगवार रहता है। तो देखिए कहीं से भी अगर कर्क रेखा गुजरती है ना, तो उसके आसपास के क्षेत्र में दोस्तों बहुत गर्मी पड़ती है या फसल उगाने में थोड़ी सी कठिनाई हो जाती है, ठीक है। लेकिन दोस्तों रांची जो है वो रांची जो है वो थोड़ी सी ठंडे क्षेत्र है, मतलब उष्णकटिबंधीय मानसून क्षेत्र है दोस्तों वहाँ पे, इसलिए जो है दोस्तों वहाँ पे जो है खुशगवार जो मौसम है वो देखने को आपको मिलता है, ठीक है। इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। बात करते हैं फोर्टी सिक्स क्वेश्चन की। तो जलप्रपातों का शहर किसे कहा जाता है? तो ये सबको पता है दोस्तों, ये जो फर्स्ट ऑप्शन तो वो रांची को कहा जाता है। देखिए रांची पठारी क्षेत्र है, आपको पता है, यहाँ बहुत सारे स्रोतों से झरनों का निर्माण होता है, ठीक है। बहुत सारे स्रोतों से झरनों का निर्माण होता है। पहाड़ों से स्रोत बहते हुए गिरते हुए झरनों का विहंगम दृश्य पैदा करते हैं, ठीक है। और आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि जो बूढ़ा घाघ है, ठीक है, आपको पता होना चाहिए कि जो <clears throat> बूढ़ा घाघ है दोस्तों झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, ठीक है, सबसे ऊंचा जलप्रपात है। ये आपको इतनी सी बात ध्यान में रखनी है दोस्तों, ठीक है। और देखिए ये जो स्थित है दोस्तों उत्तरी कोयल नदी पे स्थित है। बूढ़ा घाघ जो है वो उत्तरी कोयल नदी पे स्थित है। हुंडरू दूसरा सबसे ऊंचा जलप्रपात है। हुंडरू जो है वो आपको याद रखना है कि हुंडरू जो है वो है वो दूसरा सबसे बड़ा जलप्रपात है जो कौन सी नदी पे स्थित है दोस्तों? तो वो स्वर्ण रेखा नदी पे स्थित है। आपको इतनी सी बात रखनी है कि हुंडरू जो जलप्रपात है वो स्वर्ण रेखा नदी पे स्थित है। आपको इतनी सी बात ध्यान रखनी है, ठीक है। तो <clears throat> बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, ठीक है। तो क्वेश्चन है दोस्तों कि झारखंड राज्य किस गोलार्ध में स्थित है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन पूछे गए हैं कि झारखंड जो है दोस्तों किस गोलार्ध में स्थित है। तो ये आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि जो है उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, ठीक है। ये सिर्फ झारखंड ही नहीं पूरा इंडिया है। वर्ल्ड के मैप से अगर देखोगे, वर्ल्ड के मैप से देखोगे अगर, तो इंडिया, पूरा इंडिया ही दोस्तों नॉर्थ हेमिस्फीयर में है, ठीक है। उत्तरी गोलार्ध में, नॉर्थ हेमिस्फीयर में दोस्तों इंडिया ही अवस्थित है, ठीक है। तो इस तरीके से अगर इंडिया के व्यू से देखोगे तो झारखंड जो है दोस्तों वो नॉर्थ हेमिस्फीयर में है, उत्तरी गोलार्ध में ही स्थित है। आपको इतनी सी बात ध्यान रखनी है, ठीक है। तो बस इतनी सी बात ध्यान रखनी है। देखिए बात करते हैं फोर्टी एट क्वेश्चन की, तो देश के किस भाग में झारखंड स्थित है, ठीक है। तो ये दोस्तों अब देश के बारे में बता दिया, तो हमने जिक्र अभी की थी कि हमारे देश के हिसाब से भी देखोगे तो उत्तर पूर्व में स्थित है, ठीक है। और वर्ल्ड वर्ल्ड मैप के हिसाब से भी देखोगे तो इंडिया, इंडिया जो है दोस्तों, इंडिया को देखोगे तो वो भी उत्तर पूर्व में ही दिखता है, ठीक है। तो इस हिसाब से आपको याद रखना है दोस्तों कि झारखंड और झारखंड और इंडिया का जो लोकेशन है वो सेम है, ठीक है। तो इंडिया के हिसाब से देखोगे तो उत्तर पूर्व है और वर्ल्ड के भी हिसाब से देखोगे इंडिया को तो वो उत्तर पूर्व में ही रहने वाला है, ठीक है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन की, तो झारखंड के किस जनजाति में प्रारंभ से ही गणतंत्रीय शासन प्रणाली के प्रमाण मिले हैं, ठीक है। तो 49 का आप ये जो ऑप्शन देखते हो सेकंड ऑप्शन तो मुंडा, ठीक है। तो मुंडा जनजाति में दोस्तों जन, जन, जनतंत्रीय शासन प्रणाली के प्रमाण मिले हैं। जनजातियों में दोस्तों मुंडाओं ने ही सर्वप्रथम झारखंड में राज्य निर्माण की प्रक्रिया शुरू की थी। आपको इतनी सी बात ध्यान में रखनी है दोस्तों कि जनजातियों में मुंडाओं ने ही सर्वप्रथम झारखंड में राज्य निर्माण की प्रक्रिया शुरू की थी। रिसा मुंडा को ही सर्वप्रथम झारखंड में राज्य निर्माण की प्रक्रिया शुरू करने का श्रेय जाता है। कौन सा? रिसा मुंडा, ठीक है। तो आपको याद रखना दोस्तों, रिसा, रिसा, रिसा मुंडा जो है दोस्तों, रिसा मुंडा की वजह से दोस्तों ये जो है झारखंड निर्माण की प्रक्रिया स्टार्ट करी गई, गई थी। आपको इतनी सी बात ध्यान रखनी है, ठीक है। चलिए बात करते हैं फिफ्टी क्वेश्चंस की, ठीक है। कि तो किसे राज्य का निम्न सदन कहते हैं, ठीक है। तो ये सिंपल से क्वेश्चन रहने वाले हैं, झारखंड पॉलिटी क्वेश्चन है, ठीक है। तो झारखंड पॉलिटी हो या इंडियन पॉलिटी हो दोस्तों, पॉलिटी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके एग्जामिनेशन में, ठीक है। तो चार या पांच क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में पॉलिटी से आते हैं, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाले हैं, ठीक है। तो निम्न सदन की बात करें दोस्तों तो ये जो है विधानसभा को कहते हैं, आप सबको पता है विधानसभा को निम्न सदन बोलते हैं और विधान परिषद को दोस्तों उच्च सदन बोलते हैं, ठीक है। उच्च सदन बोलते हैं विधान परिषद को और निम्न सदन बोलते हैं दोस्तों विधानसभा को। विधानसभा को इंग्लिश में बात करें दोस्तों लेजिस्लेटिव असेंबली बोलते हैं, एल ए, ठीक है। याद रखना है एल ए लेजिस्लेटिव असेंबली, ठीक है। लिख देता हूँ लेजिस लेजिस्लेटिव असेंबली होता है, ठीक है। और विधान परिषद को इंग्लिश में बोलते हैं एल सी, लेजिस्लेटिव काउंसिल, ठीक है। तो इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। और देखिए कुछ जान लेते हैं। देखिए पता होना चाहिए दोस्तों कि आपको जो उच्च सदन जो होता है, विधान परिषद जो होता है दोस्तों, इसको कभी भी दोस्तों भंग नहीं किया जा सकता है। आपको पता होना चाहिए कि ये जो है उच्च सदन होता है और ये स्थायी होते हैं, ठीक है। उच्च सदन जो होता है दोस्तों ये स्थायी होता है और इसे कभी भी दोस्तों भंग नहीं किया जा सकता, भंग कभी भी किया नहीं जा सकता विधान परिषद को, ठीक है। और विधानसभा की बात करें तो देखिए बात करते हैं कि जो है दोस्तों प्रत्येक पाँच वर्षों में एक आम चुनाव करता है, ठीक है। पाँच वर्षों में दोस्तों एक आम चुनाव होता है जिसमें दोस्तों प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा जो है वो चुने जाते हैं, ठीक है। आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि जिसमें जनता प्रत्यक्ष रूप से सरकार चुनती है, उच्च सदन में दोस्तों वरिष्ठ नेताओं को चुना जाता है जो किसी भी क्षेत्र में पारंगत हो, ठीक है। तो उच्च सदन की बात करें, निम्न सदन तो आप समझ गए कि प्रत्येक पाँच वर्षों में दोस्तों इनकी इलेक्शंस होते हैं जो हम लोग डायरेक्ट इलेक्ट करते हैं, डायरेक्ट इलेक्ट करते हैं दोस्तों सदन को, ठीक है, सदन के मेंबर को, ठीक है, जो सीएम बनते हैं, ठीक है। तो आ, बात करते हैं उच्च सदन की, विधान परिषद की, तो यहाँ हम लोग इलेक्शन नहीं करते, इनडायरेक्ट इसको इलेक्ट करते हैं हम लोग। लेकिन दोस्तों ये जो है मेंबर जो होते हैं विधानसभा के, वहीं से चुनकर चुनकर वहाँ पे बैठाए जाते हैं, या तो जो भी एलिजिबल हैं दोस्तों, जो भी क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं इस लायक, तो उनको बनाया जाता है। तो एक या दो साल दोस्तों, एक हर एक या दो साल में चेंजेस होते हैं विधान परिषद के लिए, ठीक है। लेकिन पाँच साल में दोस्तों विधानसभा में विधानसभा में दोस्तों पाँच साल में चेंज होते हैं, आपको पता होना चाहिए। बात करते हैं नेक्स्ट की, तो किसी भी राज्य की विधानसभा सदस्यों की संख्या उस राज्य के डैश के अनुसार निश्चित की जाती है, ठीक है। तो 51 का भी थर्ड ऑप्शन तो ठीक है, जनसंख्या, ये सबको पता है कि विधानसभा सदस्यों की संख्या जो है दोस्तों उस राज्य की जनसंख्या के अनुसार निर्धारित करी जाती है, ठीक है। झारखंड में 82 विधानसभा सीटें हैं। आपको पता होना चाहिए कि विधानसभा जो है झारखंड में वो 82 सीटें हैं। 81 तो सीटें हैं दोस्तों, जिसमें 81 सीटों की बात करें दोस्तों तो इलेक्टेड होते हैं, लेकिन दोस्तों वन सीटें जो हैं दोस्तों प्लस वन सीट जो है वो नॉमिनेटेड होते हैं, ठीक है। नॉमिनेटेड हमारे राज्यपाल के द्वारा किए किए जाते हैं। स्टेट के गवर्नमेंट जो होते हैं तो स्टेट के गवर्नर जो होते हैं उनके द्वारा इलेक्ट किए जाते हैं। तो वो दोस्तों एक एंग्लो इंडियन होते हैं जिनको नियुक्ति की जाती है, ठीक है। तो टोटल मिला के 82 होते हैं, आपको इतनी से बात ध्यान रखनी है। चलिए बात करते हैं सो 52 क्वेश्चंस की। तो क्वेश्चन है दोस्तों कि विधानसभा को राज्य का कौन सा सदन कहते हैं, ठीक है। क्वेश्चंस कैसे भी घुमा फिरा के दे सकते हैं। तो सेकंड ऑप्शन तो निम्न सदन, ठीक है। तो आपको ये इसके बारे में हमने अभी भी जिक्र किया हुआ था, ठीक है। देखो दोस्तों झारखंड में जो है सदनीय, आपसे पूछ सकता है कौन सा सदनीय चलता है, एक सदनीय, द्विसदनीय। तो झारखंड में आपको याद रखना है दोस्तों एक सदनीय जो है व्यवस्था चलती है, ठीक है, एक सदनीय व्यवस्था चलती है हमारे झारखंड में। बात करते हैं निम्न में से कौन झारखंड के प्रमुख औद्योगिक शहर नहीं है, ठीक है। तो 53 का आप फोर्थ ऑप्शन तो हो सिंहभूम, ठीक है। तो सिंहभूम कोई औद्योगिक शहर नहीं है दोस्तों, सिर्फ वहाँ जो है दोस्तों और निकाले जाते हैं, जैसे यूरेनियम, ठीक है, अयस्क निकाले जाते हैं, अयस्क की प्राप्ति होती है जैसे कि दोस्तों यूरेनियम, ठीक है, यूरेनियम सिंहभूम क्षेत्र से, आपको इतनी सी बात ध्यान रखनी है, ठीक है। और देखिए जबकि बात करें दोस्तों जमशेदपुर, बोकारो, धनबाद जो ये बड़े औद्योगिक नगरी हैं दोस्तों, ये ये जो है दोस्तों जमशेदपुर, बोकारो, धनबाद जो है बड़े औद्योगिक नगर है, इंडस्ट्रियल एरिया है, ठीक है, इंडस्ट्रीज एरिया है ये, ठीक है। और बात करते हैं बोकारो के स्टील प्लांट है जो रूस के सहयोग से बनी है, ठीक है। बोकारो जो है दोस्तों वो, ये बोकारो की बात करें तो दोस्तों ये स्टील प्लांट है जो रूस के सहयोग से बना हुआ है। तो ये क्वेश्चन पूछते हैं कि किसके सहयोग से जो है दोस्तों ये जो है बोकारो स्टील प्लांट की व्यवस्था की गई है, तो दोस्तों ये जो है रूस के सहयोग से बनी थी। सबसे बड़ा स्टील प्लांट जो है दोस्तों ये सब, जबकि धनबाद जो है दोस्तों झरिया, ये जो है सबसे बड़ी स्टील, स्टील प्लांट है बोकारो की, लेकिन जबकि झरिया जो है दोस्तों ये जो है दोस्तों कोयलांचल क्षेत्र कहलाता है, जबकि झरिया जो है धनबाद का वो कोयलांचल क्षेत्र कहलाता है। पूरे देश में प्रसिद्ध है दोस्तों भारी उद्योग के लिए झारखंड, ठीक है। आपको इतनी सी बात ध्यान रखनी है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चंस की, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो देश का प्रथम लौह इस्पात उद्योग कहाँ अवस्थित है, ठीक है। देश का जो प्रथम लौह इस्पात उद्योग था दोस्तों वो कहाँ अवस्थित था, ठीक है। तो 54 का आप थर्ड ऑप्शन तो हो, ठीक है, जमशेदपुर में। ये सबको पता है कि देश का प्रथम लौह इस्पात कारखाना जमशेदपुर के साक्षी नगर में स्थित था, ठीक है, साक्षी नगर में स्थित हुआ था। और जमशेदजी टाटा के द्वारा ये शुरू की गई थी 1907 में, 1907 में दोस्तों जो है दोस्तों इसकी स्थापना करी गई थी, आपको पता होना चाहिए। जो आधुनिक भारत में एक क्रांति का काम किया है, देश में प्रथम, प्रथम जो है दोस्तों भारी उद्योग की स्थापना हुई थी इसमें, ठीक है, याद रखना है, बहुत बड़ी उपलब्धि थी। तो बात करते हैं क्वेश्चन की, तो एशिया की सबसे बड़ी कोल वाशरी कहाँ स्थित है, ठीक है। तो ये जो ऑप्शन से रहने वाला दोस्तों कारगिल, करगाली रहने वाला है जो बोकारो में है, ठीक है। तो करगाली आपको याद रखना दोस्तों कि एशिया की सबसे बड़ी कोल वाशरी स्थित है यहाँ पे, जो बोकारो में स्थित है, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों कि यहाँ जो है कोयला का धोना एक प्रमुख कार्य होता है दोस्तों, क्यों? क्योंकि दोस्तों कोयले की शुद्धता के लिए चूंकि उसे शुद्ध कर स्टील प्लांट और बिजली संयंत्र में भेजा जाना रहता है, इसलिए कोयले में अशुद्धियों को अलग किया जाता है इससे पहले, ठीक है। इतनी सी बात ध्यान रखनी है दोस्तों कि एशिया की सबसे बड़ी कोलवासरी दोस्तों करगाली बोकारो में स्थित है।
बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो <clears throat> देश का प्रथम कोल वाशरी कौन है? अब पूछ रहा है कि देश का प्रथम कोल वाशरी कौन सा रहने वाला, तो सेकंड ऑप्शन तो हो घाटो जो रामगढ़ में स्थित है, ठीक है। तो देश का प्रथम कोल वाशरी घाटो जो रामगढ़ में स्थित है दोस्तों, यहाँ स्टील प्लांट और बिजली संयंत्र के लिए कोयले का सप्लाई होता है, ठीक है। और देखिए लेकिन यहाँ जो है दोस्तों पर्याप्त नहीं हुआ था, ठीक है, यहाँ जो है पर्याप्त मात्रा में प्रोडक्शंस नहीं हो पा रहा था। तो क्या होता है दोस्तों कि समय के साथ जो है करगाली, जो बोकारो में भी हमने बात की थी पिछले क्वेश्चंस में डिस्कस किया हुआ था, तो करगाली में जो है दोस्तों बोकारो में जो है <clears throat> बहुत अधिक क्षमता के साथ बढ़ने के साथ ये एशिया का सबसे बड़ा कोल वाशरी बन गया बन गया है, ठीक है। तो आपको इतनी सी बात आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए बात करते हैं फिफ्टी सेवन क्वेश्चन की, ठीक है। देखिए बात करते हैं क्वेश्चन की, तो निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और आंसर दीजिए, ठीक है। तो हम लोग विचार करते हैं। देखिए बात करते हैं संथालों का दूसरा प्रमुख देवता मरांगबुरु है, तो ये क्वेश्चन राइट रहने वाला है, ठीक है। ये जो है कथन सही रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों because of पिछले क्लास हमने जो सीजीएल का एक झारखंड के मैं क्लास ले रहा था, तो उसमें दोस्तों ये क्वेश्चन था कि संथालों का दूसरा प्रमुख देवता कौन है, तो वो मरांगबुरु, तो ये सही रहने वाला है। संथालों का गृह देवता को नायके कहा जाता था, ये थोड़ी सी डाउट लग रही है। संथालों में केवल शव जलाने की प्रथा प्रचलित है, ये भी डाउट है। तो इसमें जो है आंसर रहने वाला दोस्तों फर्स्ट ऑप्शन ही सिर्फ रहने वाला है, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन सही रहने वाला है, संथालों का दूसरा प्रमुख देवता मरांगबुरु को कहते थे, ठीक है। बाकी जो आप देख रहे हो संथालों में गृह देवता को दोस्तों ओड़ाक बोंगा कहते थे, ठीक है। गृह देवता को दोस्तों जो है ओड़ाक बोगा कहते थे, ठीक है, ओड़ाक बोंगा कहते थे, ठीक है। आपको इतनी सी बात ध्यान रखनी है। और <clears throat> संथालों गृह देवता को हो गया, जबकि नायके संथाल गांव के धार्मिक प्रधान को कहते थे, ठीक है। नायके जो था दोस्तों वो गांव के प्रधान को कहा जाता है, ठीक है। नायके जो है दोस्तों गांव के धार्मिक प्रधान को कहा जाता था, इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन रहने वाला है केवल वन, ठीक है। तो चलिए इतनी सी बात ध्यान रखनी है, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो झारखंड की दूसरी तथा भारत की चौथी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी रहने वाले है, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन तो हो उरांव, ठीक है। उरांव जनजाति झारखंड की दूसरी तथा भारत की चौथी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है, आपको याद रखना है। झारखंड की सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति संथाल है, ये आपको पता है। भारत की सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति गोंड है। देखिए झारखंड की सर्वाधिक जन, जन, जनसंख्या वाला जनजाति बात बात करें झारखंड में तो वो दोस्तों संथाल है, ठीक है। और और अगर भारत की बात करें कि भारत में जो है दोस्तों भारत में सर्वाधिक जनसंख्या वाली जो जनजाति है वो कौन सी रहने वाली है, तो, तो वो गोंड है, ठीक है। गोंड रहने वाला है भारत के हिसाब से, ठीक है। तो इस क्वेश्चन पे गौर करना है। भारत की दूसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति भील है, और भारत की दूसरी जनसंख्या वाली जनजाति पूछ दिया जाए तो वो भील है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो झारखंड की दूसरी तथा भारत की चौथी जो है दोस्तों वो उरांव है। और तो इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चंस की। तो आयोजित विवाह का सर्वाधिक प्रचलित जो है दोस्तों रूप किस जनजाति में पाया जाता है, ठीक है। तो 59 का आप ये सेकंड ऑप्शन तो उरांव में, ठीक है। तो देखिए आयोजित विवाह का सर्वाधिक प्रचलन दोस्तों जो है उरांव जनजाति में है। उरांव जनजाति में दोस्तों संगोत्री विवाह निषिद्ध है। संगोत्री विवाह जो है दोस्तों जो जिसके एक गोत्र मिलते हैं सेम गोत्र वाले विवाह नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और <clears throat> और बात करें दोस्तों कि जो है इस जनजाति में आयोजित विवाह सर्वाधिक प्रचलित है, जिससे वह वर पक्ष को वधु मूल्य देना पड़ता है। इसमें दोस्तों वर पक्ष को वधु मूल्य देना पड़ता है, ठीक है। आपको इतनी सी बात ध्यान रखनी है तो अच्छा है। बात करते हैं सिक्सटी क्वेश्चन की, ठीक है। तो उरांव जनजाति में प्रचलित युवा गृह है कौन सा रहने वाला? उरांव जनजाति में जो है दोस्तों प्रचलित युवा गृह जो है वो कौन सा रहने वाला है? तो सिक्सटी का थर्ड ऑप्शन तो घुमकुड़िया, ठीक है। तो आपको याद रखना कि उरांव जनजाति में प्रचलित युवा गृह घुमकुड़िया कहलाता है। तो घुमकुड़िया दोस्तों एक युवा गृह है जिसमें युवक युवतियों को जनजाति रीति रिवाजों एवं परंपराओं का प्रशिक्षण दिया जाता है, ठीक है। दोस्तों इसमें जो है युवक युवतियों को जनजाति रीति रिवाजों एवं परंपराओं का प्रशिक्षण किया जाता है, दिया जाता है। कोई ऐसी बात नहीं है। विवाह के बाद इसकी सदस्यता समाप्त हो जाती है। युवक और युवतियों के लिए अलग अलग युवा गृह का प्रबंध किया जाता है, ठीक है। बात करते हैं क्वेश्चन की, तो झारखंड का राजकीय पुष्प कौन सा है? ये सिंपल सा क्वेश्चन रहने वाला है। ये झारखंड के सामान्य ज्ञान से लिया हुआ है, सामान्य परिचय से, ठीक है। तो सबको पता है दोस्तों ये जो है पलाश रहने वाला है, ठीक है। तो राज्य की राजकीय पुष्प जो है दोस्तों वो पलाश रहने वाला है, ठीक है। और बहु यातायात में पाया जाता है दोस्तों, ये जो है बहु यातायात में पाया जाता है, आपको पता होना चाहिए। और पहाड़ों पठारों कंकड़ी पथरी में भी उगने वाला पलाश एक केसरिया गेरुआ रंग की से युक्त ये जो है दोस्तों पलाश का ये फूल होता है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है, पुष्प होता है। चलिए बात करते हैं सिक्सटी टू क्वेश्चन की। तो ये बात करते हैं आपकी झारखंड का राजकीय भाषा कौन सा है ये बताना, ठीक है। तो ये जो है दोस्तों फर्स्ट दोस्तों हिंदी, ठीक है, सबको पता है। सेकंड भाषा उर्दू है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए राज्य की राजकीय भाषा हिंदी है जो जो अधिकांशतः जनता द्वारा बोली जाती है। ये प्रथम राजभाषा है, द्वितीय राजभाषा उर्दू है, आपको पता होना चाहिए। देखिए बात करते हैं क्वेश्चन की, तो झारखंड में सबसे बड़ा विस्फोटक कारखाना कौन सा रहने वाला है? तो ये दोस्तों सेकंड ऑप्शन तो गोमिया, ठीक है। देखिए बात करते हैं कि झारखंड का जो सबसे बड़ा विस्फोटक कारखाना है वो गोमिया रहने वाला है, ठीक है। देखिए गोमिया का विस्फोटक कारखाना जो है पहाड़ों और अंडरग्राउंड माइंस को ब्लास्ट करने में यूज़ किया जाता है, ठीक है। ये जो है दोस्तों विस्फोटक कारखाना जो है ये दोस्तों आपको पता होना चाहिए पहाड़ों और अंडरग्राउंड जो होते हैं, पहाड़ों और अंडरग्राउंड माइंस जो होते हैं दोस्तों उनको ब्लास्ट करने का काम करता है, ठीक है। अबरक को निकालने में भी विस्फोट करता है। लोहे के खान और चूना पत्थर के पहाड़ को ब्लास्ट करने में भी विस्फोटक का यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए गोमिया में है। बात करते हैं सिक्सटी फोर क्वेश्चन की, ठीक है। तो झारखंड का सबसे बड़ा चिड़ियाघर अब कहाँ अवस्थित है ये बताना, ठीक है। तो सिक्सटी फोर का आप ये फर्स्ट तो बोकारो में स्थित है, ठीक है। कौन सा रहने वाला है दोस्तों? तो आपको पता होना चाहिए झारखंड का सबसे बड़ा चिड़ियाघर तो जवाहरलाल नेहरू चिड़ियाघर बोकारो में स्थित है, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू जवाहरलाल नेहरू चिड़ियाघर बोकारो स्थित है, ठीक है। तो ये नाम है दोस्तों झारखंड का सबसे बड़ा चिड़ियाघर का, ठीक है। चलिए बात करते हैं सिक्सटी फाइव क्वेश्चन की, ठीक है। तो इसमें दोस्तों छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम में कौन कौन सी व्यवस्थाएं की गई हैं, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन पूछते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाले हैं आपके काश्तकारी अधिनियम से, ठीक है। तो सिक्सटी फाइव का फोर्थ ऑप्शन तो ठीक है, उपरोक्त सभी पुराने कानून का समावेश कर नई व्यवस्था करी आ, करी गई।
भूहरी भूमि व्यवस्था की तरह बुंडारी खूंटीहरी व्यवस्था को भी मान्यता दी गई। यह कानून मूल रूप से खूंटी जिला में अवस्थित है, ठीक है। तो ये सभी के सभी सही रहने वाले हैं, ठीक है। चलिए बात करते हैं सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन की। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान जुलाई में उन्नीस सौ तीस में गिरिडीह की किस महिला को गिरफ्तार किया गया था? तो ये जो क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों वो थर्ड ऑप्शन तो मीरा देवी, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान दोस्तों जुलाई उन्नीस सौ तीस में, जुलाई उन्नीस सौ तीस में दोस्तों गिरिडीह की, ठीक है, गिरिडीह की श्रीमती मीरा देवी को गिरफ्तार किया गया था। वे सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान गिरफ्तार होने वाली तीसरी महिला थी। फर्स्ट और सेकंड हमने बता दिया था, I hope आपने मेरी क्लासेस को देखी होगी दोस्तों, आपको पता होगा, ठीक है। गायत्री देवी और एक और थी, और ये थर्ड जो है दोस्तों मीरा देवी, ठीक है। देखिए बात करते हैं क्वेश्चन की, तो झारखंड में खुदाई के दौरान दोस्तों किस काल के अवशेष प्राप्त हुए हैं, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि ये जो है पूर्व पुरा पाषाण काल का, ठीक है। तो पूर्व पुरा पाषाण काल आपको याद रखना है। और देखिए पूर्व पूरा पाषाण काल में जो है दोस्तों एक लाख ईसा पूर्व के अवशेष प्राप्त हुए थे, ठीक है। एक लाख ईसा पूर्व के अवशेष प्राप्त हुए थे। तो एक लाख ईसा पूर्व के जो है दोस्तों जो है यहाँ पे अवशेष प्राप्त हुए थे, ठीक है। इसमें क्या क्या मिलने वाले हैं, पत्थर की कुल्हाड़ी, ठीक है, पत्थर की कुल्हाड़ी हो गया, आ, और बताता हूँ दोस्तों फलक हो गया, बेदनी हो गया, खुरजनी हो गया, बेधक हो गया आदि जो है दोस्तों ये इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं जो मिले थे, ठीक है। ये अवशेष जो है दोस्तों सिंहभूम, रांची, हजारीबाग, संथाल परगना, पलामू आदि जिलों में प्राप्त हुए हैं, ठीक है, ये सारे के सारे, ठीक है। चलिए बात करते हैं सिक्सटी एट क्वेश्चन की। तो किस नागवंशी शासक ने घाघरा में हापामुनि मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा की, ठीक है। तो आप ये सेकंड ऑप्शन तो हो शिवदास कर्ण, ठीक है। तो इतनी सी बात को ध्यान रखनी है। बात करते हैं रामगढ़ का कौन सा राजा शुरू से अंत तक अंग्रेजों का विरोध करता रहा, ठीक है। तो 69 का आप ये सेकंड ऑप्शन देखते हो, ठीक है, मुकुंद सिंह। ये दोस्तों हजारीबाग क्षेत्र में अंग्रेजों की सबसे अधिक प्रतिरोध का सामना रामगढ़ राज की ओर से करना पड़ा था। रामगढ़ का राजा जो था दोस्तों मुकुंद सिंह, शुरू से अंत तक अंग्रेजों का विरोध किया हुआ था, ठीक है, मुकुंद सिंह। चलिए बात करते हैं क्वेश्चंस की। तो सेवेंटी क्वेश्चंस की बात करते हैं। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय हजारीबाग का मुख्य सहायक उपायुक्त कौन हुआ करता था, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन तो हो मेजर सिम्पसन, ठीक है, तो मेजर सिम्पसन रहने वाला है। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान दोस्तों मेजर सिम्पसन हजारीबाग का मुख्य सहायक उपायुक्त था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की खबर पाते ही मेजर सिम्पसन बागोदर रानीगंज होते हुए कलकत्ता भाग गया था, ठीक है। इतनी सी बात हम बात करते हैं कि उन्नीस सौ सोलह से उन्नीस सौ उन्नीस तक रांची में किस नेता को नजरबंद रखा गया था। दोस्तों ये जो है थर्ड ऑप्शन तो हो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ठीक है। तो झारखंड में महात्मा गांधी के अतिरिक्त सभी लोगों के जुबान पर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का नाम था। अबुल कलाम आज़ाद को उनकी सक्रियता के कारण से दोस्तों उनको तीन वर्षों उन्नीस सौ सोलह से लेकर उन्नीस तक, ठीक है, उन्नीस सौ सोलह से लेकर उन्नीस सौ उन्नीस तक दोस्तों, ठीक है, रांची में नज़रबंद रखा गया था इनको, ठीक है। इतनी सी बात ध्यान रखनी है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चंस की।
देखिए बात करते हैं क्वेश्चंस की, तो कृष्ण बल्लभ सहाय के अलावा दोस्तों हजारीबाग क्षेत्र में नमक कानून तोड़ने वालों में कौन शामिल थे, ठीक है। तो नमक कानून वाले जो तोड़ने वाले थे दोस्तों कृष्ण बल्लभ सहाय के अलावा मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मथुरा प्रसाद व मीरा देवी, राधा गोविंद प्रसाद, सरस्वती देवी व सीताराम दुबे, तो ये सभी के सभी जो है दोस्तों आ, ये जो है नमक कानून इन्होंने साथ में मिलकर तोड़ा था, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। बात करते हैं कि दामोदर घाटी परियोजना किस किस राज्य की संयुक्त परियोजना है, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, ठीक है। तो आपको याद रखना दोस्तों कि झारखंड और पश्चिम बंगाल, ठीक है, फोर्थ ऑप्शन तो ठीक है। तो देखते हो कि दामोदर घाटी परियोजना दोस्तों झारखंड एवं पश्चिम बंगाल की संयुक्त परियोजना है, ज्वाइंट परियोजना है। इस परियोजना के अंतर्गत दोस्तों एट बड़े बांध, छह जल विद्युत, देखिए इस परियोजना के तहत दोस्तों एट बड़े बांध हो गए, ठीक है, बड़े बांध हो गए, सिक्स जो है दोस्तों, छः जो है जल विद्युत है, छः छः जो है दोस्तों जल विद्युत है और तीन जो है दोस्तों तापीय विद्युत गृह का निर्माण किया जाता है, ठीक है। इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चंस की। तो झारखंड की दूसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति अब कौन सी है ये बताना, ठीक है, झारखंड की बोल पूछ रहा है, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन तो हो उरांव, ठीक है। तो ये क्वेश्चन शायद रिपीटेड हो गए हैं तो कोई दिक्कत नहीं कि झारखंड की दूसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति उरांव है। यह भारत की चौथी तथा सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है। यह पूर्वी भारत के विस्तृत क्षेत्र में फैले हुए हैं। तो ये सबको पता हो, पूर्व उत्तर पूर्व में ही स्थित है भारत के। बात करते हैं कि 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड राज्य का जनघनत्व कितना रहने वाला है, ठीक है। ये 2011 सेंसस के हिसाब से पूछ रहा है तो अभी भी वही चल रहा है। तो बात करते हैं कि सेकंड ऑप्शन तो हो 414 प्रति वर्ग किलोमीटर, ठीक है। तो ये राइट आंसर रहने वाला था, ठीक है। देखिए दोस्तों <clears throat> झारखंड का जो है झारखंड राज्य का घनत्व जो है 414 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, जो देश के जन जन जनघनत्व से अधिक है। जनसंख्या घनत्व के दृष्टि से दोस्तों झारखंड का देश में सोलहवां स्थान है। जनसंख्या की दृष्टि देखें तो यहाँ जो है स्थान इसका सोलहवां रहने वाला है, ठीक है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चंस की। तो झारखंड राज्य के कितने जिले जो है दोस्तों पश्चिम बंगाल की सीमाओं से स्पर्श करती है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछते हैं, झारखंड राज्य के कितने जिले जो हैं दोस्तों पश्चिम बंगाल से स्पर्श करती हैं, यूपी से कितनी करती हैं, बिहार से कितनी करती हैं, ठीक है, उड़ीसा से कितनी करती हैं। तो आपको याद रख लेना है दोस्तों, एक, एक या दो क्वेश्चन पूछ देते पूछ देते हैं, ठीक है, आपके मैप से। तो इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। तो <clears throat> ये सिंपल सी क्वेश्चन है, बट आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि ये जो है फोर्थ ऑप्शन तो दस जिले, ठीक है। तो झारखंड राज्य के कितने जिले पश्चिम बंगाल की सीमाओं से स्पर्श करते हैं, तो दस जिले करते हैं। सबसे अधिक जो स्पर्श करते हैं जिले वो वेस्ट बंगाल से ही करते हैं, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। और देखिए बताना चाहता हूँ दोस्तों कि ये जो है झारखंड राज्य के दस जिले पश्चिम बंगाल की सीमाओं को स्पर्श करती है। पश्चिम बंगाल की सीमाओं को स्पर्श करने वाले जिले जो हैं दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि साहेबगंज हो गया, पाकुड़ हो गया, है ना, दुमका हो गया, जामताड़ा, धनबाद, बोकारो, ठीक है, रामगढ़, रांची, सरायकेला खरसावां और पूर्वी सिंहभूम। ये दस के दस जो जिले हैं दोस्तों वो टच करती हैं पश्चिम बंगाल से, ठीक है। तो इतनी सी बात आपको ध्यान में रखनी है। तो ये बात करते हैं क्वेश्चन की, तो पद्मा का किला जो है दोस्तों झारखंड के किस जिला में स्थित है, ठीक है। तो ये जो आंसर रहने वाला दोस्तों ये हजारीबाग में स्थित है। पद्मा का जो किला है वो हजारीबाग में स्थित है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। देखिए बताना चाहता हूँ दोस्तों कि जो है राष्ट्रीय राजमार्ग 33, ठीक है, राष्ट्रीय राजमार्ग 33 के किनारे पद्मा नामक स्थल पर स्थित है। इसका निर्माण दोस्तों पद्मा के महाराजा ने कराया था। इस किले को राज्य सरकार ने पुलिस प्रशिक्षण केंद्र बना दिया है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखनी है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चंस की। तो देखिए बात करते हैं कि झारखंड राज्य का कौन सा क्षेत्र कोयला उत्पादन का लगभग 95% भाग उत्पादित करता है, प्रोडक्शन करता है। तो ये जो है 78 का आप ये दोस्तों बी ऑप्शन तो हो दामोदर घाटी कोयला क्षेत्र, ठीक है। तो दोस्तों दामोदर घाटी कोयला क्षेत्र जो है राज्य के आ, कोयला उत्पादन का लगभग 95% भाग उत्पादित करता है, प्रोडक्शन करता है। साथ ही दोस्तों ये कोकिंग कोल का शत प्रतिशत उत्पादक क्षेत्र है, ठीक है। तो आपको इतनी सी बात ध्यान रखनी है। बात करते हैं दामोदर घाटी क्षेत्र में किस प्रकार के मिट्टी का विस्तार अधिक पाया जाता है, ठीक है। तो 79 का ये आप फर्स्ट तो हो बलुई मिट्टी का, ठीक है। तो दामोदर घाटी क्षेत्र में बलुई मिट्टी का विस्तार अधिक पाया जाता है दोस्तों। इस मिट्टी की बहुलता का मुख्य कारण है दोस्तों गोंडवाना क्रम की चट्टानों का पाया जाना, जिसमें बलुआ पत्थर तथा सेल की प्रधानता होती है, ठीक है। ये बात करते हैं क्वेश्चन की, तो कुओं द्वारा सिंचाई के दृष्टिकोण से प्रथम स्थान झारखंड का कौन सा जिला रहने वाला, ठीक है। तो I hope मेरे ख्याल से तो है दोस्तों वो गुमला रहने वाला है, बट आप एक बार देख लेना हजारीबाग भी, तो एक बार देख लेना गुम, गुमला मेरे हिसाब से तो गुमला रहने वाला, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों कि डॉक्टर द्वारका प्रसाद का प्रथम उपन्यास कौन सा है, ठीक है। तो ये जो दोस्तों सेकंड दोस्तों स्वयं सेवक, ठीक है। तो आपको याद रखना चाहिए दोस्तों कि डॉक्टर द्वारका प्रसाद का प्रथम उपन्यास जो है स्वयं सेवक रहने वाला है, जो ये जो है दोस्तों 1935 में इसको जो है दोस्तों रिटर्न की गई थी, लिखी गई थी, ठीक है। और घेरे के बाहर, घेरे के बाहर की बात करें दोस्तों तो ये जो है 1948 में लिखी गई थी, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और एक असफल आदमी, ठीक है, एक असफल आदमी तो सुनील एक असफल आदमी है, ठीक है, सुनील एक असफल आदमी है, इसकी जो है रचना उन्नीस सौ तिरपन में करी गई है, ठीक है। इस बात में बात करते हैं क्वेश्चंस की, तो 82 क्वेश्चन देख लेते हैं। छोटा नागपुर लॉ कॉलेज कहाँ स्थित है, ठीक है, तो लॉ इंस्टीट्यूट बताना है आपको, ठीक है। तो ये जो है सेकंड ऑप्शन तो रांची में ही स्थित है। राज्य का विधि महाविद्यालय, ठीक है, राज्य का विधि महाविद्यालय जो है दोस्तों आपको पता होना चाहिए छोटा नागपुर लॉ कॉलेज रांची में स्थित है, ठीक है। और बात करते हैं क्वेश्चंस की, तो नागपुरी के प्रथम कवि कौन माने जाते हैं, ठीक है। तो 83 का सेकंड तो रघुनाथ नृपति, ठीक है। तो रघुनाथ नृपति नागपुरी के प्रथम कवि माने जाते हैं। नागपुरी भाषा का लोक साहित्य बहुत ही समृद्ध है दोस्तों और इसका लिखित साहित्य भी संपन्न है, ठीक है। अब याद रखना कि नागपुरी के प्रथम कवि जो हैं दोस्तों वो रघुनाथ नृपति, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपने अगर नागपुरी ली होगी क्ला सेकंड जो भाषा है दोस्तों क्षेत्रीय भाषा अगर आपकी ना, नागपुरी होगी तो ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चंस की। तो 84 क्वेश्चन देख सकते हैं कि किस विधायक को झारखंड विधानसभा का प्रथम प्रतिपक्ष का नेता होने का गौरव प्राप्त था। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाले हैं, बार बार क्वेश्चन पूछने जाने वाले प्रश्न हैं, ठीक है। तो ये थर्ड तो स्टीफन मरांडी, ठीक है, ये क्वेश्चन बार बार पूछे गए हैं। तो स्टीफन मरांडी को झारखंड विधानसभा का प्रथम प्रतिपक्ष का नेता होने का गौरव प्राप्त था, ठीक है, इतनी सी बात ध्यान रखनी है। चलिए बात करते हैं एटी फाइव क्वेश्चन की। तो कौन सा नृत्य महिला प्रधान नृत्य है, ठीक है। ऐसे भी क्वेश्चन नृत्य से क्वेश्चन पूछ जाते हैं कि आप आपसे पूछ देगा ये नृत्य सारा देकर कि ये बताइए कि कौन सा महिला प्रधान नृत्य है, पुरुष प्रधान नृत्य है, ठीक है। तो इसमें जो आपको बताना है कि नृत्य महिला प्रधान कौन सा रहने वाला, ठीक है। तो ये फर्स्ट तो हो करिया झूमर नृत्य, ठीक है। तो करिया झूमर नृत्य दोस्तों महिला प्रधान नृत्य है। इस नृत्य में महिलाएं जो है अपनी सहेलियों के साथ हाथों में हाथ डालकर घूम घूम कर नाचती गाती हैं, ठीक है। बात करते हैं सामुदायिक कार्यक्रम किस वर्ष लागू किया गया था। सामूहिक कार्यक्रम जो है दोस्तों किस वर्ष लागू हुआ था, तो ये जो है दोस्तों सेकेंड तो नाइनटीन फिफ्टी टू, उन्नीस सौ बावन में लागू हुआ था, ठीक है। तो राष्ट्रीय स्तर पर सामुदायिक कार्यक्रम उन्नीस सौ बावन में लागू किया गया था, लेकिन राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम ये जो है दोस्तों पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचपन में अवस्थित हुआ था, ठीक है। आपको याद रखना है दोस्तों कि जो है राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम ये पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचपन में हुआ था, तो ये भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। बात करते हैं एटी सेवन क्वेश्चन की। तो किस स्थान पर सर्वप्रथम अमोनियम सल्फेट का उत्पादन प्रारंभ हो गया था? तो एटी सेवन का था तो सिंदरी में हुआ था, सबको पता है, ठीक है। सिंदरी में सर्वप्रथम अमोनिया सल्फेट का उत्पादन प्रारंभ हुआ। सिंदरी का उर्वरक कारखाना सौ पाँच इकाइयों में विभाजित है, ठीक है। तो इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। चलिए बात करते हैं अलेक्जेंडर थॉमस थॉमसन एवं रीड ने किस विद्रोह को दबाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, ठीक है। तो 88 का भी थर्ड ऑप्शन तो संथाल विद्रोह, ठीक है। संथाल विद्रोह आपको याद रखना है। तो आप याद रखना दोस्तों कि जो है संथाल विद्रोह जो अठारह सौ पचपन से छप्पन, संथाल विद्रोह आपसे पूछ सकते हैं तो अठारह सौ पचपन से छप्पन में हुई थी, आपको पता होना चाहिए। और इस विद्रोह को दबाने में दोस्तों कैप्टन अलेक्जेंडर, लेफ्टिनेंट थॉमसन और लेफ्टिनेंट रीड ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। देखो ये क्वेश्चन जो है दोस्तों हमने जो है विद्रोह से करवाई थी, जैसे कि ढाल विद्रोह से। तो ढाल विद्रोह से जो क्वेश्चंस करवाई थी दोस्तों, तो उसमें था कि ढाल विद्रोह का जो है दमन करने के लिए कौन से दो अधिकारियों को भेजा गया था, तो हमने बताया था वहाँ पे। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे पूछा हुआ है दोस्तों, ठीक है। तो ये जो है दोस्तों इस क्वेश्चन में जो है जिक्र किया हुआ है कि अलेक्जेंडर थॉमस एंड रीड को जो भेजा गया दोस्तों वो संथाल विद्रोह को दबाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई गई थी, दमन करने के लिए भेजा गया था, ठीक है। चलिए बात करते हैं एटी नाइन क्वेश्चन की। तो स्वर्ण संघ नामक संस्था कहाँ स्थापित की गई है? स्वर्ण संघ की बात करें दोस्तों तो 89 का आप ये थर्ड ऑप्शन तो हो, ठीक है, देवघर में, ठीक है।
तो याद रखना दोस्तों कि स्वर्ण संघ नामक एक स्थान दोस्तों देवघर में कायम की गई थी। इस संस्था का दोस्तों उद्देश्य क्रांतिकारी क्रियाकलापों का प्रचार प्रसार करना था, ठीक है। तो ये बात करते हैं, this is the last question of the session. बात करते हैं 14 अगस्त 1942 को यूनियन जैक उतारकर राष्ट्रीय झंडा कहाँ फहराया गया था। यूनियन जैक को उतार कर दोस्तों राष्ट्रीय झंडा जो है वो कहाँ फहराया गया था, आपको पता होना चाहिए। तो ये जो है दोस्तों फर्स्ट वन तो हजारीबाग में, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि जो है भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 14 अगस्त 1942 को 14 अगस्त 1942 को दोस्तों हजारीबाग के उपायुक्त कार्यालय से यूनियन जैक उतारकर राष्ट्रीय झंडा फहराया गया था। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इससे पहले भी हमने जिक्र की है क्वेश्चंस का, तो सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहने वाले थे, ठीक है। तो आप सीजीएल की तैयारी करते हो, एक्साइज की तैयारी करते हो तो डजेंट मैटर दोस्तों, आपके लिए क्वेश्चन जो है सेशन जो है इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। तो I hope कि सेशंस को बहुत इंजॉय किया होगा, बहुत कुछ यहाँ पे गेन करने की कोशिश करी होगी। तो हम लोग दोस्तों बहुत सारे टॉपिक वाइज सेशंस को कंप्लीट करते हैं आपके सिलेबस, जैसे कि सारे सिलेबस को दोस्तों टॉपिक वाइज कवर की जाती है और प्रैक्टिस सेशंस के साथ कवर की जाती है, ठीक है। तो अपने साथ नए हो तो कनेक्टिविटी बनाए रखने के लिए दोस्तों आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग मिल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।